हे गाइस, क्या हालचाल आप सबके। My name is JV Singh, एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हूं और पाइप्स एंड सिस्टर्न आने वाला है अपना, संडे को आ जाएगा। लेकिन पाइप्स एंड सिस्टर्न करवाने से पहले मैं आपको थोड़ा सा डेमो देना चाहता हूँ कि हम जो पढ़ा रहे हैं उसमें और दूसरे लोगों में डिफरेंस क्या है, वो आज आपको इस क्वेश्चन के थ्रू एक मैं बताता हूँ। और देखिएगा, आप ब्यूटी देखिएगा कॉन्सेप्ट की। आपको क्या है कि आपके 10-15 मिनट ख़राब तो होंगे अगर किसी को लगता है कि उसके ख़राब हो रहे हैं, लेकिन चलो ये मान के कि 10-15 मिनट तुम्हारे ख़राब होंगे, तुम देख लेना इस वीडियो को, ठीक है। और उसके बाद तुम्हें लगेगा कि वो यूटिलाइज हो रहे हैं तुम्हारे 10-15 मिनट। ये सवाल मैंने अपने next chapter pipes and cistern के अंदर से उठाया है और ये सिर्फ एक छोटी सी मैं डेमो दे रहा हूँ चैप्टर की कि हम लोग जो फोकस कर रहे हैं किस चीज़ पे फोकस कर रहे हैं। आप देखिएगा इस सवाल को और आपको समझ आएगा कि कहाँ पे हम कंटेंट में डिफरेंस दे रहे हैं। ये बताना बहुत ज़रूरी है। दिक्कत क्या हो रही है कि मैं जो कंटेंट है शुरू से मैं एंड तक चलता हूँ, तो लोग क्या करते हैं, कई लोगों को लगता है कि ये बिल्कुल बेसिक सी चीज़ें बता रहे हैं, लेकिन आज इस सवाल को देखने के बाद आपको थोड़ा सा चीज़ें पता लगेंगी कि यहाँ पे हम कवर क्या करने वाले हैं, कि सिली मिस्टेक किसको कहते हैं, लैंग्वेज के गेम क्या है और क्वेश्चन को खुद से फॉर्म कर रहा हूं तो कैसे करेंगे। ये थोड़ी सी छोटी छोटी सी बारीकियां हैं जो इस सवाल के थ्रू आपको बताता हूं। तो चलिए देखते हैं और संडे को तैयार रहना पाइप्स एंड सिस्टम के लिए। बहुत ज़बरदस्त लेक्चर रहेगा, बिल्कुल फुल एचडी में, बढ़िया क्वालिटी में, नए सेटअप में, और वॉइस क्वालिटी तो आप सुन ही पा रहे हो, ठीक है जी। तो चलो लाइक शेयर कमेंट करते रहना और बताना मेरे को कि कैसी लग रही है अभी नए सेटअप पे आपको वीडियो। ये मेरे को बहुत ज़रूरी है, आपका फीडबैक चाहिए मेरे को। तो चलो देखते हैं एक सवाल को और देखो पूरे के पूरे सवाल को देखो, बिल्कुल शांत मन से देखो और उसके एंड में आप आके मेरे को बताओ यहाँ पे कि कुछ आपको डिफरेंस लग रहा है हमारे कंटेंट में और किसी और के कंटेंट में। तो लोग पेड में भी ऐसा कंटेंट नहीं देंगे। चलिए देखते हैं इसको। देखिए यहाँ पे मैं एक नई चीज़ इंट्रोड्यूस करूँगा आपको। बहुत सारे लोग आपको सिर्फ सवाल सिखाते हैं कि सवाल का सॉल्यूशन क्या है, लेकिन अगर वो लोग ना ये सिखाना शुरू कर दें कि सवाल बनता कैसे है तो बहुत अच्छी बात हो जाएगी, फिर आपको कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी। ओके, तो आप देखिएगा कि आपने नोट किया होगा जितना भी अरिथमेटिक है सबके अंदर लैंग्वेज की गेम है सारी की सारी, और यहाँ पे मैं आपको लैंग्वेज के साथ प्ले करना सिखा रहा हूँ। आज नहीं तो कल आप इस बात को समझ पाएंगे, अभी नहीं समझ पाएंगे, लेकिन धीरे धीरे जब आपके दिमाग की डेवलपमेंट होनी शुरू हो जाएगी, वो क्वेश्चन करना शुरू कर देगा आपका दिमाग कि अच्छा ऐसा है तो ऐसा भी तो हो सकता है। तो वो जब आप चीज़ सीख जाओगे ना तो भाई उसके कहने ही क्या है। तो आज मैं आपको उस चीज़ की एक डेमो देने लगा हूँ यहाँ पे। तो देखो दो पाइपें हैं टैंक को फिल करने के लिए, पहली को टाइम लगता है छः घंटे, दूसरी को लगता है अठारह घंटे। लिखो आप यहाँ पे, ए को टाइम लगेगा सिक्स आवर, बी को लगेगा एटीन आवर सी जो है वो खाली करने वाली पाइप है, इसके बारे में कुछ हमें नहीं गिवन है। लेकिन एक बात वो बोल रहा है कि जो सी है वो जब लीक है वो, क्योंकि ठीक है वो खाली करने वाली पाइप है, तो उसकी वजह से क्या हो रहा है, डेढ़ घंटे का डिले हो रहा है, 1.5 आवर लेट काम हो पा रहा है। ओके, ये बोल रहा है। और अपने को निकालना क्या है, निकालने के लिए बोल रहा है कि अगर वो लीक को भरे हुए टैंक में लगा दिया जाए तो वो भरे हुए टैंक को कितनी देर में खाली कर देगा। क्या इस बात को आप समझ पाए हैं? यानी कि ये बिल्कुल अलग चीज पूछ रहा है हमसे, इसके साथ रेलिवेंस नहीं है कि इकट्ठे अगर लग गए तो क्या, इकट्ठे में तो वो लीक कभी खाली नहीं कर पाएगा टैंक को, क्योंकि जो भरने वाले हैं वो तेज हैं एज कंपेयर टू लीक के, ठीक है। तो वो बोल रहे हैं कि अगर भरा हुआ है, सपोज करो टैंक ए और बी नहीं चल रहे हैं, इसका क्वेश्चन का मतलब ये है ए और बी नहीं चल रहे हैं, भरा हुआ टैंक है, तो वो कितनी देर में खाली कर सकता है सी उसको। ओके, ये अपने को निकालना है। सबसे पहले तो देखो आपकी टोटल वर्क क्या होगा। टोटल वर्क जो मेरा होगा एलसीएम होगा, यानी कि 18 होगा, और एफिशिएंसी वहां से क्या हो जाएगी, एफिशिएंसी हो जाएगी छः तीन अठारह हो गया, अठारह एकम अठारह हो गया। ओके, ये आपकी एफिशिएंसी हो गई, ये वन है, ठीक है भाई, तो पॉजिटिव में ही है। इसकी एफिशिएंसी कुछ आती तो वो नेगेटिव आती, लेकिन वो अभी हमारे पास कुछ इन्फॉर्मेशन ही नहीं है। अगर ये इन्फॉर्मेशन होती फिर क्वेश्चन थोड़ी पूछता। वो यही तो जा रहा है कि यहाँ पे क्या आएगा वही तो निकालने के लिए बात कर रहा है वो। इसकी एफिशिएंसी निकाल दी तो टोटल वर्क ये है, total work divide by C की एफिशिएंसी, वही तो आंसर है। लेकिन अब वही तो नहीं पता है ना अपने को। क्या इस बात को आप पकड़ पाए हैं? तो यही चीज़ है जो अपने को निकालनी है। आप देखो कि नॉर्मली अगर ये लीक ना हो तो समय कितना लग जाएगा। टोटल एफिशिएंसी है three plus one four, okay, total work है एटीन, तो ए प्लस बी इस काम को एटीन बाय फोर यानी कि कितना हो गया ये दो दूनी चार नौ, फोर पॉइंट फाइव, साढ़े चार आवर में, फोर पॉइंट फाइव आवर में खत्म कर सकते हैं। समझे इस बात को आप? लेकिन उसने बोला है कि अब सी भी आ गया है जब, और स्टार्टिंग से आया है, अगर कुछ नहीं लिखा है तो इसका मतलब स्टार्टिंग से ही आया है सी, ठीक है। C came into picture from starting, क्योंकि उसने बोला कि ऑपरेटर को पता नहीं था कि सी भी खुला हुआ था जिसकी वजह से वो निकाल ली जा रहा था। इसका मतलब स्टार्टिंग से हो रही है ये सब चीज़ें। तो अगर ए और बी को भरना होता तो वो साढ़े चार घंटे में भरते, लेकिन अब टैंक को वो बोल रहा है कि डेढ़ घंटे के बाद भर रहा है, यानी डेढ़ घंटे लेट भर रहा है। तो इसमें आप वन पॉइंट फाइव आवर ऐड कर दोगे तो ये कितना बनेगा आपका, सिक्स आवर बनेगा, यानी कि टैंक अब छः घंटे में भर रहा है। आपको ये पता लग गया। अब इसका बेनिफिट क्या है, आप देखिए कि ए प्लस ए को छः घंटे लगते हैं अकेले अगर वो भरता है तो तीन इसकी एफिशिएंसी आ गई, बी को अठारह घंटे लगते हैं अगर वो अकेले उस टैंक को भरेगा तो इसकी एक एफिशिएंसी आ गई। अब आप समझिए इस चीज़ को कि अगर शुरू से शुरू से ऐसा हो रहा था कि लीक चल रहा था तो शुरू से ए प्लस बी काम नहीं कर रहे थे, A plus B minus C काम कर रहे थे। क्या ये बात आप समझ पा रहे हैं? वो निकाली जा रहा था, चोरी करी जा रहा, वो भर रहे थे, वो चोरी कर रहा था वहां, तो यानी कि तीनों इकट्ठा काम कर रहे थे शुरू से। तो इसका मतलब है कि ए plus B minus C इस काम को छः घंटे में करते हैं। क्या ये बात आप समझ पाए हो? छः घंटे में वो अगर भरा है टैंक तो इसका ये मतलब नहीं है कि ए प्लस बी ने पहले साढ़े चार घंटे भरा फिर सी चला, ऐसे थोड़ी होगा। सी बाद में क्या चल के करेगा जब उन्होंने भर ही दिया तो। तो इसीलिए ये समझिए आप बात कि ए प्लस बी का पहले हमने निकाल लिया कि अगर ए प्लस बी उसको भर रहे हैं तो वो साढ़े चार घंटे में भर रहे हैं। उसने कहा है कि अब क्या हो रहा है, सी की वजह से डेढ़ घंटे का डिले हो रहा है। तो मैंने पहले का निकाल लिया जो उसने बोला कि उसको कितनी देर में भर सकते हैं ए प्लस बी, वो साढ़े चार घंटे में, और डिले जो हो रहा है उसी के ऊपर तो डिले हो रहा है, यानी कि डेढ़ घंटे का डिले हो रहा है तो छः घंटे। लेकिन ये छः घंटे कब लग रहे हैं? ये तब लग रहे हैं जब A plus B minus C काम कर रहे हैं, यानी तीनों मिलके जब काम कर रहे हैं, बेशक से बी बाहर निकाल रहा है और ए और बी फिल कर रहे हैं, तो उस केस में छः घंटे लग रहे हैं उसको फिल होने में, क्योंकि इसकी एफिशिएंसी इतनी नहीं होगी इस केस में कि वो जब उसने बोल दिया कि फिलिंग का केस है तो ऑब्वियस सी बात है कि इसकी एफिशिएंसी इतनी नहीं होगी कि ये पूरे का पूरा पानी बाहर निकाल दे, तो उनकी दोनों की एफिशिएंसी ज़्यादा होगी। समझे इस चीज़ को? तो अब आप देखिए कि ए की एफिशिएंसी तो तीन है, बी की एक है, ए की तीन है, बी की एक है। कुछ महानुभाव बोलेंगे वो तो हमने जी इसके लिए निकाली थी, एफिशिएंसी थोड़ी बदल जाएगी, एफिशिएंसी तो यही रहेगी ना भाई, चाहे वो यहाँ पे फिल कर रहे हैं चाहे यहाँ पे फिल कर रहे हैं, एफिशिएंसी कैसे बदल जाएगी? समझिए इन चीज़ों को यार, यहाँ पे कंफ्यूजन नहीं क्रिएट करना अपने माइंड में। ये मैं जानबूझ के आपको अभी क्लैरिफाई कर रहा हूँ, ये कोई नहीं करता यार ऐसी बातें क्लैरिफाई। और सी की एफिशिएंसी फिर क्या आएगी, देखिए आपकी छः घंटे कर रहा है, टोटल काम है हमारा अठारह, ठीक है, अठारह अगर काम है तो छः तीन अठारह होती है, तो एफिशिएंसी इक्वल टू तीन हो जाएगी। क्या ये बात आप समझ पा रहे हो मेरी? तो ये तीन हो गया, ये एक हो गया, यहाँ पे एफिशिएंसी तीन होनी ही है क्योंकि छः घंटे में काम हो रहा है भाई, ये A plus B minus C six hour में काम कर रहे हैं, टोटल वर्क है एटीन, तो अगर मेरे को एफिशिएंसी निकालनी हो तो टोटल वर्क डिवाइड बाय में टाइम, यानी कि थ्री जो है ये एफिशिएंसी आ गई। आप देखो कि थ्री प्लस वन, तो सी को भी वन ही होना पड़ेगा क्योंकि ये वन वन कैंसिल होंगे यहाँ पे, ये माइनस क्या तो यहाँ पे माइनस वन आएगा, ऑब्वियस सी बात है, तो ये वन वन कैंसिल हो जाएंगे तो थ्री आ जाएगा और इधर भी थ्री है। समझ रहे इस चीज़ को? यानी कि सी की जो एफिशिएंसी है वो माइनस वन आ गई, यानी कि खाली करने की क्षमता उसकी एक है। आप देखिए कि टोटल काम अठारह है और सी की एफिशिएंसी एक है, तो इतने घंटे लग जाएंगे सी को अगर वो अकेला उस भरे हुए टैंक को खाली करना चाहता है। ठीक है, उसका इस चीज़ से कोई लेना देना नहीं है कि ए और बी चल रहे हैं कि नहीं चल रहे हैं। उन्होंने सिर्फ ये पूछा है कि अगर वो भरे हुए टैंक को खाली करना चाहे तो कितने समय में कर देगा। वो पूछने का मतलब ही ये था कि ये निकालनी है आपको। ठीक है, ये एफिशिएंसी आपकी वन आ गई है, माइनस वन, ये निकाल दिया आपने। जब ये निकाल दी तो टोटल वर्क डिवाइड बाय मैं माइनस वन, यानी कि अठारह घंटे उसको लगेंगे। सवाल यहाँ नहीं खत्म होगा, सवाल इतना ही है, सवाल इतना ही है। लेकिन क्या है, रब करने से पहले मैं यहाँ पे ना ब्लू से कर देता हूँ काम जो भी करना है मेरे को, ठीक है, ताकि आपको डाउट ना हो, या रेड से कर देते हैं, किसी दूसरे पेन से ही करना बेटर रहेगा।
यहाँ पे मैं क्या करना चाह रहा हूँ, अब मैं एक छोटा सा चेंज करता हूँ सवाल के अंदर। मैं चेंज करता हूँ, क्वेश्चन आपको दिख रहा है, क्वेश्चन में मेरी तरफ से एक बहुत मेजर चेंज हो रहा है लैंग्वेज के अंदर। जैसा कि मैंने आपको बोला कि मैं लैंग्वेज भी आपको बताऊंगा कि कैसे आप हेर फेर कर सकते हैं जिससे सवाल बना सकते हैं अपने। तो लैंग्वेज में एक चेंज मैं करता हूँ कि एक घंटे के बाद वो टैंक फट जाता है और उसमें एक लीक क्रिएट हो जाता है। ऑपरेटर की गलती की वजह से नहीं हो रहा। अब अब क्या है कि ए और बी भर रहे थे उसको, बिल्कुल यही सवाल है, लेकिन ऑपरेटर की गलती वाली लाइन काट दो और वो इसमें एक ऐड कर लो लाइन कि ऑपरेटर की गलती से कुछ नहीं हुआ, यानी कि एक घंटे के बाद क्या हुआ कि इतना कुछ प्रेशर बना या जो भी बना जिसकी वजह से लीक डेवलप हुआ, तो उसके बाद वो टैंक में से लीक की वजह से पानी निकलने लग गया। एक घंटे बाद ऐसा हुआ और फिर डेढ़ घंटे का डिले हो गया उसको भरने की वजह, मतलब टैंक को भरना है लेकिन भरने के लिए उसको डेढ़ घंटे का डिले हो गया। अब यहाँ पे क्या होगा सवाल में, देखो आप फर्क कहाँ आएगा वो देखना। टोटल वर्क अठारह ही रहेगा, ये तीन और एक, ये एफिशिएंसी ऐसी ही रहेगी सवाल में, ठीक है। जो लाइन चेंज कर रही है उसको चेंज कर लेना, नया सवाल बना लेना। ये सिखाने के पर्पज से बता रहा हूँ, कोई सवाल चाहता तो मैं बना भी देता, लेकिन ठीक है आप लिख लेना उसको, ठीक है। टोटल वर्क अठारह है और साढ़े चार घंटे लगते हैं उसको टोटल काम करने में, इसमें कोई दो राय नहीं है, ओके। लेकिन आपको क्या समझना है कि एक घंटे के बाद लीक डेवलप होता है। बेशक से बेशक से डेढ़ घंटे का डिले हुआ, छः घंटे आ गया, ये बिल्कुल सही बात है हमारी कि छः घंटे ही आएगा, कोई दिक्कत नहीं है इसके अंदर। लेकिन मैं आपको समझाना ये चाह रहा हूँ भाई मेरे कि छः घंटे शुरू से है, लेकिन A plus B minus C का केस अब शुरू से नहीं है। अब उसने बोला कि एक घंटे के बाद लीक डेवलप हुआ है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसमें से एक घंटे को हटाना पड़ेगा। ये सवाल आप तभी कर पाओगे, नहीं तो कर नहीं पाओगे। क्या ये बात आप समझ पा रहे हैं? और एक घंटे को ऐसे आप हटा नहीं पाओगे इसमें से, क्यों? क्योंकि आपको टोटल वर्क जो है एटीन है, तो वर्क को भी हटाना पड़ेगा, फिर एक घंटे के काम को भी हटाना पड़ेगा आपको, क्योंकि ए और बी ने मिलके उस काम को कर दिया है। यानी कि ए और बी ने, आप जरा ध्यान दीजिए कि इसके अंदर ए और बी इन्होंने क्या किया, वन आवर तक फिल किया इसको, एक घंटे तक फिल किया। बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है, इसके अंदर एक और गलती करोगे अभी सुनते रहना। एक घंटे तक फिल कर दिया, अब मेरे को तो वो ये पूछ रहा है ना कि सी कितनी देर में उसको एम्प्टी कर देगा, तो क्या यहाँ पे फिलिंग का टाइम लूंगा मैं? नहीं लूंगा। ये फिर से 65 और 68 नंबर सवाल हैं, जाओ उन पे अगर भूल गए हो तो। और 65, 68 और 75 का ये जो बी पार्ट मैं आपको बता रहा हूँ, ये दोनों सिमिलर से हो जाएंगे कि ये फिल जब कर दिया उसने, तो एम्प्टी का पूछा है कि सी कितनी देर में खाली कर देगा। अगर वो पूछता कि तीनों मिलके कितनी देर में करेंगे तब तो ठीक है, तब तो ये टाइम आपको लेना पड़ेगा, है ना। लेकिन ऐसा तो उसने कुछ बोला नहीं है तीनों का मिलके का, उसने बोला कि सी कितनी देर में खाली कर सकता है।
जो ये भरा हुआ है। तो ये जो फिलिंग का टाइम एक घंटा है ये हम नहीं लेंगे इस सवाल में, ये मैं समझाने के लिए आपको बोल रहा हूँ, ओके। तो ये जो एक घंटा है आपको नहीं लेना है, तो उस एक घंटे के वर्क को भी हटा दो। तो एक घंटे में ये दोनों मिलके कितना काम करेंगे, फोर वर्क करेंगे, फोर वर्क। इस चार वर्क को एटीन में से माइनस कर दो, तो अब हमारा वर्क कितना बचा, फोर्टीन। क्या ये बात आप समझ पाए हो कि अब हमारा काम है फोर्टीन, ठीक है जी। और ये फोर्टीन काम हमें कितनी देर में करना है, फाइव आवर में, क्योंकि इस एक घंटे को हटाना पड़ेगा। सी जो है, लीक जो है वो शुरू से नहीं है, वो एक घंटे के बाद डेवलप हुआ है। अगर एक घंटे के बाद लीक डेवलप हुआ है तो इस एक घंटे को इस टोटल टाइम में से हटा दो, पाँच घंटे हो गए। लेकिन अब वर्क कितना है यहाँ पे, फोर्टीन है, फोर्टीन आपका वर्क है। तो यानी कि एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी, फोर्टीन डिवाइड बाय में फाइव। तो यहाँ पे आपका ये कितना बन गया, पाँच दूनी दस और पाँच अट्ठे चालीस होता है, ठीक है, टू पॉइंट एट बन गया। तो यहाँ थ्री नहीं बनेगा आप इस केस में, इस केस में यहाँ पे टू पॉइंट एट बन जाएगा। और इसको आप एक्स मान लेना, तो एक्स क्या आ जाएगा आपका, टू पॉइंट एट माइनस में फोर, तो ये कितना बना, एक पॉइंट दो, नेगेटिव में आएगा, वो आना भी चाहिए नेगेटिव में, वन पॉइंट टू आ गया ये। तो कितनी देर में खाली होगा, ठीक है, उसको बोल, बोल रहा है कि कितनी देर में पूरे टैंक को खाली कर सकता है। अगेन अगली सिली मिस्टेक देख लो आप लोग, वो बोल रहे हैं कि पूरे टैंक को कितनी देर में खाली कर सकता है। अब कुछ लोग बोलेंगे कि फोर्टीन डिवाइड बाय में वन पॉइंट टू, नहीं, ये तो फोर्टीन हमने आंसर निकालने के लिए बोला है, वो बोला पूरे टैंक को कितनी देर में, पूरा टैंक तो अठारह का है भाई, तो यहाँ पे फोर्टीन डिवाइड बाय वन पॉइंट टू मत करना, फिर गलती करोगे। यही समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब हमारा आंसर हो जाएगा एटीन बाय वन पॉइंट टू। समझे, ये है ब्यूटी, इस तरह से समझाया जाता है और मुझे नहीं लगता कि आज तक YouTube पे किसी ने इस तरह से समझाया होगा, ठीक है जी। ये मैं सोच रहा हूँ कि ये जो क्लिप है ना, इस क्लिप को मैं एक ना अलग से कट करके भी डालूंगा ताकि लोगों को समझ आए कि हम किस तरह से चीज़ों को करते हैं, ठीक है जी। उम्मीद कर रहा हूँ कि सवाल आपको पसंद आया होगा। ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं हमारे पास, बहुत ज़बरदस्त कंटेंट के साथ आया हूँ मैं। मैं यहाँ इस इंडस्ट्री में रहने आया हूँ, ना कि फालतू में टाइम पास करने हैं ना, तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। इसीलिए मैंने अपनी मेहनत से जितने भी टाइम मैंने मेहनत की है, उससे जो भी मेरे पास कलेक्शन हुई है सारी मैंने यहाँ लगा दी है इस सेटअप पे, और कुछ उधारी है ना, तो बहुत मुश्किल से सेटअप लगते हैं, इतना आसान नहीं है। और बहुत कुछ आपके लिए करने की तमन्ना है दिल में, बहुत चाह है कि कुछ अच्छा किया जाए स्टूडेंट्स के लिए, और उसके लिए आपका मेरे को साथ पूरा पूरा चाहिए है। आपको जितनी भी वीडियोस हैं हमारी वो YouTube पे ही देखनी है, जब समय मिले उनको चलाओ, लेकिन YouTube पे चलाओ, डाउनलोड करनी है करो, कोई दिक्कत नहीं है मुझे उस चीज़ से, लेकिन क्या है ना कि वॉच टाइम नहीं मिलता, इसीलिए मैं चाहता हूँ कि आप YouTube पे ही देखो उन वीडियोज़ को, ताकि हम जो मेहनत कर रहे हैं, चाहे वो मॉनिटरी मेहनत कर रहा हूँ मैं, चाहे वो किसी भी एंगल से कर रहा हूँ, है ना, आपको कंटेंट देने के लिए कर रहा हूँ, रात रात भर जाग के कर रहे हैं हम लोग। इतना मैं बता रहा हूँ आपको कि इतनी मेरी बिल्कुल कोई कमाई नहीं है, इतना तो इलेक्ट्रिसिटी का बिल आ रहा है, सच बता रहा हूँ मैं आपको। लेकिन आपकी तरफ से अगर मेरे को इतनी अप्रिशिएशन मिलेगी ना कि आप यूट्यूब पे ही देखते रहोगे, तो कम से कम यूट्यूब हेल्प करेगा उन चीज़ों को ग्रो करने के लिए। ओके, तो संडे को आप रेडी रहना पाइप्स एंड सिस्टम के लिए, शुरुआत से ही आपको देखना है वो, और बहुत मज़ा आएगा आपको नए सेटअप पे पढ़ने में, इसकी मैं श्योरिटी देता हूँ। चलिए ठीक है, हम मिलेंगे संडे को। Okay, bye bye, take care, see you.